हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो यहाँ पे मैंने आज आप लोगों के साथ जो रेसिपी लेके आई हूँ, काफ़ी हेल्दी और टेस्टी है। तो बने रहिए हमारे साथ और देखिए क्या मैं बनाती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो एक कटोरी साबूदाना लिया, उसे दो पानी धुल करके और एक कप पानी डाल के रख दिया एक घंटे के लिए भीगने के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पे आलू छील रही हूँ, बॉयल्ड आलू है। पाँच से छः आलू मैंने बॉयल लिए हुए हैं। हरी धनिया की पत्ती और हरी मिर्च यहाँ पे कट कर ले रही हूँ। अदरक भी छोटे छोटे टुकड़े कट कर लूँगी, आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं। और आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ बहुत ही कम ऑयल में है। एक चम्मच ऑयल में आप बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी सी ये रेसिपी बना के हेल्दी खा सकते हैं। तो देखिए मैंने आलू को मैश कर लिया, इसमें एक भी गुठलियाँ ना रहे। तो आलू मेरी गर्म थी तो बहुत अच्छे से मैश हो गई। आप लोग इस तरीके से मैश करके भीगे हुए साबूदाना डाल दीजिए, हरी मिर्च डाल दीजिए, अदरक डाल दीजिए, यहाँ पे भुना पिसा जीरा, काली मिर्च और टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल के ये सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर लिया। इन सबका एक डो जैसे तैयार कर लिया। तो यहाँ पे मेरा डो बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया। तो मैं इसका बॉल बना लूँगी। तो बॉल इतना बड़ा बनाऊँगी जब ताकि अप्पे मोड में आ जाए। तो मीडियम साइज़, बहुत बड़ा भी नहीं, बहुत छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ का बॉल मैं रेडी कर ले रही हूँ। तो ये एक चम्मच घी या एक चम्मच तेल में हमारा नाश्ता बहुत ही टेस्टी हेल्दी सा तैयार हो जाएगा। तो बहुत से ऐसे लोग जो कि ऑयल खाना कम पसंद करते हैं। आज के समय में सभी लोग कम ऑयल खाना पसंद करते हैं, तो इसलिए मैंने, मुझे लगा कि मैं ये रेसिपी आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँ। तो ये एक चम्मच में आप बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हर मोड में घी डाल दिया। उसके बाद जैसे घी थोड़ा सा मेल्ट हुआ, मैंने यहाँ पे सारे बॉल्स डाल दिए। दो तीन मिनट बाद मैंने इसको चेक किया तो देखा तो नीचे की साइड एकदम क्रिस्पी हो गए थे। तो दोनों साइड हमें इस तरीके से अच्छे से पका लेना है, सारे बॉल को पलट लेना है। सो फैमिली, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि हमारी रेसिपी आप लोग देख पाएँ इसी तरीके से हेल्दी हेल्दी रेसिपी। तो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी है, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया। तो इसे आप चाय के साथ भी ले सकते हैं और इसे चटनी के साथ भी खा के चाय पी सकते हैं, सिंपल चाय के साथ भी खाते हैं, व्रत में भी खा सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरीके से हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ फिर से एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।